Hey guys, welcome to my channel. आज की वीडियो में बताऊंगी कि आप एक फ़ोन में दो Mobikwik App कैसे यूज़ कर सकते हो। अगर आप भी एक फ़ोन में दो Mobikwik चलाना चाहते हो तो बहुत ही आसान है। यहाँ पे आपको क्या करना है, सिंपली अपने फ़ोन के प्ले स्टोर में आना है और प्ले स्टोर से एक Mobikwik App को डाउनलोड कर लेना है। जब आप प्ले स्टोर से एक Mobikwik App download कर लेते हो, उसके बाद यहाँ पे आपको अपने फ़ोन की सेटिंग में आना है और यहाँ पे सर्च करना है ऐप्स। ऐप्स देखिए आ चुका है, यहाँ पे ऐप्स वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। उसके बाद जब क्लिक करते हो इस तरह से पेज आ जाता है। यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलता है डुअल ऐप का, आपको डुअल ऐप पे क्लिक करना है। जैसे ही आप डुअल ऐप पे क्लिक करते हो then यहाँ पे एक नया पेज आपके सामने आ जाता है और यहाँ पे आपके फ़ोन की जो भी ऐप्स होंगी सब शो हो रही होंगी। आपको ऊपर सर्च करना है Mobikwik. जैसे ही आप सर्च करते हो तो क्या होता है कि Mobikwik App जो है वो आपके सामने आ जाती है और इस ऐप के आगे आपको एक ऑन ऑफ जैसी सेटिंग मिलती है। इस सेटिंग को ऑन कर देना है। जैसे ही आप इस सेटिंग ऑन कर देते हो then यहाँ पे आपका जो Mobikwik App है उसका डुअल क्रिएट हो चुका है। आप दोनों पे अकाउंट बना के दोनों को यूज़ कर सकते हो। इस सेटिंग को बंद कर देते हो then यहाँ पे आपका जो डुअल ऐप है वो अपने आप ही डिलीट हो जाएगा। तो आप अपने अकॉर्डिंग इस सेटिंग को ऑन ऑफ कर सकते हो। तो इस तरह आप बिना किसी ऐप के एक फ़ोन में दो Mobikwik App चला सकते हो, dual Mobikwik app use कर सकते हो। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो इसे लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें and subscribe my channel for more videos. Thanks for watching.